आज हम फिर आजे रहें आपके सामने एक नए वीडियो के साथ तो चलिए देखते हैं पड़ा पड़ा किस ब्रांड का है क्या आर्टिकल है फिर अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं फिर आपको शूस के बारे में जानकारी देता हूँ रट्चिफ कंपणी का शू है आठीकल है RC2055 कलर एलिफेंट 10 इसका एक कलर एक कैमल भी आता है MRP 3695366 साइज है 7 आठीकल है RC2055 RC का मतलब रट्चिफ होता है 2055 आठीकल है कलर एलिफेंट 10 मैंने जैसे बताया था रट्चिफ कानपूर की कंपणी है manufactured by कानपूर में ही manufacture होड़ा है यह कानपूर उत्तरप्रदेश और वहाँ पे जो manufacturing plant है उसका नाम है Lian Global Private Limited यह Redshift की company है जो manufactured करती है और customer care number भी दिया हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हैं पॉक्स में वही size की चार्ट दी हुई है और यहाँ पर online shopping के लिए website बताईए जो original website है इसकी official www.redshift.in चलिए पटापट unboxing कर लेते हैं और आगे देखते हैं यह राशूस और वही जो हर Redshift की सड़ी हुई quality का bag carry bag यह पेपर यह पैकिंग यूज़ करते हैं यह अच्छा करते हैं polythino paper से तो बैता रहे तो चलिए फटा फटा आपको शू दिखाता हूं पिर उसके बारे में बताता हूं आपको के राशूस इसका classic shoe है यह बहुत पुराना model है रेगला और विकता है इसके 20-51 आर्टिकल आता है RC-2051 उसका भी मैंने वेडियो आपको बताया है पहले यहाँ पे देखे रेडशिप की branding दी हुई है इस color में भी आता है यह camel color जो लगा हुआ है पैच न इस color में भी यह shoe आ और यहाँ थोड़ा सा फरक है उसमें यहाँ पे सिलाई होती है यह plane है बाकी लगभग चीज़े पैडिंग और inner जो सब lining होती है सब कुस्से में बहुत ही hard leather यूज़ करता है देखे एक तम कड़ा leather देखे रिंकल्स आते हैं दाबाने में बहुत ही hard leather यूज़ करता है यह अंदर leather पतला होता है अंदर जो है वो अस्तर यूज़ करता है उठे का और कपड़े का उस वज़े से यह hard हो जाता है देखे यह इतना ही leather यह लेदर यह लेदर इतना hard नहीं है थोड़ा सा जो यह chemical wash करते है उसके वज़े से भी hard हो जाता है तो काफी hard leather रहता है weight बहुत एक हिस्ती भी नहीं है minimum 2 साल और highest जो customer ने यूज़ किया 7-8 साल की service देता है यह logo को जो normal यूज़ करते है जो refuse भी करते है तो उनके पास 2-3 साल तो चलता ही चलता है यह red chief का logo है शुरू से ही यह logo आ रहा है इसमें जब यह shoe 18-95 का आता था जब company शुरू ही थी जब इसके formal अच्छु 45-500 रुपए के आते थे जब शुरू में company चालू ही थी तब तब से यह logo यही है इन्होंने logo चेंज नहीं किया यहां भी branding की है red chief की अंदर भी करते ही है branding comfort technology लिखा हुआ है red chief लिखा हुआ है और यह real leather का tag है और size लिखी हुई है 7 देख सकते हैं बहुत soft padding यह use नहीं करता लिखा comfort जरूर है पर इतना soft leather होता नहीं है इसका बहुत hard रहता अंदर की फैडिंग भी बहुत softning नहीं हलकी सी रहती है बागी यह है कि leather है पसीना पाने के बाद समय के साथ थोड़ा soft हो जाता है पानी आनी भी थोड़ा पढ़ता है बारिश का पानी पढ़ता नाम है आप redshift की भी polish उठाएंगे तो उसमें जो 1110 की polish आती अब उन्हों ने भले चेंज कर दिया हो पहले उसमें manufactured by CP marketing ही लिखा होता था हिलियोस की लेंगे 125 रुपे की अब 125 रुपे की आती है इसकी polish और redshift की 200-200 रुपे की आती है लगबग बना के वो ही देता है पर redshift का नाम जुड़ जाता है तो थोड़ा सा महेंगी हो जाती है देखें लेदर इतना ही रहता है जो ये पैश लगा हुआ है या इतना ही मोटा लेदर होता है बाकी अस्तर यूज करते ही जो इतना मोटा दिखने लगता है तो शूस बहुत बिखता है काफी समय से कंपनी ये शूस बना रही है इसकी पहले MRP मैंने बी सिंग क्यावन की भी बताई थी आपको 2051 की 1895 से शुरू हुआ था 3695 रेट है इसका डबल हो गया है जितना पैसा ले रही है उतना material नहीं दे रही है आपको वह value for money मैं शूस को नहीं बोलूँगा पर हाँ बहुत मस्बूश हूँ है comfortable समय के साथ होता है नए में comfortable नहीं होता बहुत हार्ड है वेट भी मैं आपको बता देता हूँ वेट कितना है लगभग इसका वेट जो है वेट है भाई 570 ग्राम मतलब आधे किलो से भी जादा वजन दार ये जूता है मतलब लगभग 1100 ग्राम के आसपास लगभग आप पहन के जो है चल रहे हैं सवा 1100 ग्राम एक किलो से भी सवा किलो का लगभग कहेंगे लगभग सवा किलो के जूते हैं दोनों पैर के अगर आप मिलाते हैं तो भाई बहुत ही भारी जूते होते हैं ये सबके लिए नहीं होते हैं आपकी पतले दूबले हैं और बहुत हाइट इट नहीं हैं पतले द जानने में MRP होके आ गई, अभी भी बिकता है, पर हाँ जो पहले बिकता था जब यह 25-22 का आता था, तब जितना बिकता था, अब उतना नहीं बिकता है, पर हाँ बिकता है, पर इसकी बहुत जादा कॉपी आती है मार्केट में, तो प्लीज आप भिखान दें कि बिल के साथ पिछले भी रेट्चीफ के वीडियो में मैंने आपको यह बता हूँ, पर इसकी बहुत कॉपी आती है, क्योंकि यह अर्टिकल है, इसका बिखता है, सुरू से बिखता है, तो कंपनी तो बना रही है, पर दूसरी कंपनी इसकी कॉपी भ्यानक करती है, कानपूर के कुछ लोक करें, और बिल जरूर ले, अगर दुकान दाराना का नहीं करता है, बिल देने में, तो मत लीजे प्रोडक्ट उसके हां से, दूसरे के हां से आप प्रोडक्ट लीजे, और बिल के साथ लें, मजबूत है, कमफरडेबल तो नहीं काऊंगा, वैल्य फोर मनी तो नहीं प्रोड़ काऊंगा, तो आप पॉलिश करते रहें, तो नहीं आसा बना रहेगा, एलिफेंट एन कलर की पॉलिश आती है, हलियोस कंपनी और रेडशीप की दोनों की आती है, एलिफेंट एन कलर की, तो वो भी आपको मार्केट में मिल जाएगी, यहां भी देखिए बहुत हार्ड लेदर, रिंकल्स भी आ जाते हैं कि उस समय बास जादा है, बहुत हार्ड लेदर यूज करता है, यहां तो पुठा मोटा लगाता है, क्योंकि यहां दबेना तो फिनिशिंग बनी रहे है उसके लिए, तो यह वीडियो आपको पसंद आया हो, आज के वीडि यूमे, बाए!